अमेरिका में जॉर्ज फ्लॉइड की मौत के बाद में अश्वेतों का प्रदर्शन उग्र होता जा रहा है। अमेरिका के 30 शहर हिंसा की आग में फ़िलहाल झुलस रहे हैं तो वहीं इसकी आँच व्हाइट हाउस तक भी पहुँच गई है। जी हाँ, दरअसल व्हाइट हाउस के पास लगातार तीसरे दिन भी विरोध प्रदर्शन का सिलसिला जारी रहा। इस दौरान व्हाइट हाउस के पास प्रदर्शन कर रही एक भीड़ ने कूड़ेदान में आग लगा दी और पुलिस के साथ में धक्का मुक्की भी की गई। मामला इतना बिगड़ गया कि सुरक्षा में तैनात सीक्रेट सर्विस एजेंट्स राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को व्हाइट हाउस में बने सुरक्षात्मक बंकर में लेकर चले गए। हालाँकि मौके पर पहुँची वॉशिंगटन पुलिस ने व्हाइट हाउस के आसपास से उपद्रवियों को खदेड़ दिया। फ़िलहाल विरोध की धधकती आग को देखते हुए सरकार ने वॉशिंगटन डीसी समेत कम से कम 40 शहरों में कर्फ्यू फ़िलहाल लगाया है और 15 राज्यों में लगभग 5000 नेशनल गार्ड्स भी तैनात किए गए। इसके अलावा 2000 गार्ड्स को तैयार रखा गया है, जिससे कि ज़रूरत पड़ने पर उन्हें तुरंत स्थिति संभालने के लिए बुलाया जा सके।